नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको सोमवार व्रत कथा कहने जा रही हूँ, तो चलो, कथा शुरू करते हैं, किसी नगर में एक धनी व्यापारी रहता था, दूर दूर तक उसका व्यापार फैला हुआ था, नगर के सभी लोग उस व्यापारी का सम्मान करते थे इतना सबकुछ संपन्न होने के बाद भी वह व्यापारी बहुत दूर्की था, क्योंकि उसका कोई पुत्र नहीं था, जिस कारण अपने मृत्यू के पश्चात व्यापार के उत्तर आधिकारी की चिंता उसे हमेशा सताती रहती थी पुत्र प्राप्ती की इच्छा से व्यापरी प्रत्येक सोमवार भगवान शिव की व्रत पूजा किया करता था और शाम के समय शिव मंदिर में जाकर शिवजी के सामने घी का दीपक जलाया करता था उसकी भक्ती देखकर मा पार्वती प्रसन्न हो गई और भगवान शिव से उस व्यापारी की मनो कामना पूर्ण करने का निवेदन किया भगवान शिव बोले इस संसार में सब को उसके कर्म के अनुसार फल की प्राप्ती होती है जो प्राणी जैसा कर्म करते हैं उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है शिव जी द्वारा समझाने के बावजूद मा पार्वती नहीं मानी और उस व्यापारी की मनो कामना पूर्टी हेतू वे शिव जी से बार-बार अनुरोध करती रही अंततह माता के आग्रह को देखकर भगवान भोलेनाथ को उस व्यापारी को पुत्र प्राप्ती का वर्दान देना पड़ा वर्दान देने के पश्चाद भोलेनाथ मा पार्वती से बोले आपके आग्रह पर मैंने पुत्र प्राप्ती का वर्दान तो दे दिया परंतु इसका यह पुत्र 16 वर्ष से अधिक समय तक जीवित नहीं रहेगा उसी राद भगवान शिव उस व्यापारी के स्वप्न में आए और उसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान दिया और उसके पुत्र के 16 वर्ष तक जीवित रहने की भी बात बताई भगवान के वर्दान से व्यापारी को खुशी तो हुई लेकिन पुत्र की अलपायू की चिंता ने उस खुशी को नश्ट कर दिया व्यापारी पहले की तरह सोमवार के दिन भगवान शिव का विधिवत व्रत करता रहा कुछ महीनों के बाद उसके घर एक अति सुन्दर बालक ने जन्म लिया और घर में खुशियां ही खुशियां भर गई बहुत धूमधाम से पुत्र जन्म का समारोह मनाया गया परन्तु व्यापारी को पुत्र जन्म की अधिक खुशी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र की अल्प आयू के रहस्से का पता था जब पुत्र बारह वर्ष का हुआ तो व्यापारी ने उसे उसके मामा के साथ परहने के लिए वारांडसी भेज दिया लड़का अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्ती हेतु चल दिया रास्ते में जहां भी मामा भांजे विश्राम हेतु रुकते वहीं यग्य करते और ब्राहमनों को भोजन कराते लंबी यात्रा के बाद मामा भांजे एक नगर में पहुंचे उस दिन नगर के राजा की कन्या का विवाह था जिस कारण पूरे नगर को सजाया गया था निश्चित समय पर बारात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काने होने के कारण बहुत चिंतित था उसे भय था कि इस बात का पता चलने पर कहीं राजा विवाह से इंकार न कर दे इससे उसकी बदनामी भी होगी जब वर के पिता ने व्यापारी के पुत्र को देखा तो उसके मस्तिष्क में एक विचार आया उसने सोचा क्यों ना इस लड़े अचके को दूलहा बना कर राजकुमारी से विवाह करा दूँ विवाह के बाद इसको धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर ले जाओंगा वर के पिता ने लड़ाचके के मामा से इस संबंध में बात की मामा ने धन मिलने के लालच में वर के पिता की बात स्वीकार कर ली लड़ाके को दूले का वस्त्र पहना कर राजकुमारी से विवाह कर दिया गया राजा ने बहुत सारा धन दे कर राजकुमारी को विदा किया शादी के बाद लड़का जब राजकुमारी से साथ लोट रहा था तो वह सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी के ओढ़नी पर लिख दिया राजकुमारी, तुम्हारा विवाह मेरे साथ हुआ था मैं तो वाराणसी पढ़ने के लिए जा रहा हूँ और अब तुम्हें जिस नव्युवक की पत्नी बनना पढ़ेगा, वह काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओढ़नी पर लिखा हुआ परहा, तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इनकार कर दिया राजा को जब ये सब बातें पता लगीं, तो उसने राजकुमारी को महल में ही रख लिया उधर लड़का अपने मामा के साथ वाराणसी पहुँच गया, और गुरुकुल में परहना शुरू कर दिया जब उसकी आयू सोलह वर्ष की हुई, तो उसने यग्ग किया यग्ग के समाप्ती पर ब्राह्मनों को भोजन कराया, और खूब अन्न वस्त्रदान किये रात को वह अपने शयनकक्ष में सो गया, शिव के वर्दान के अनुसार शयनावस्ता में ही उसके प्राण पखेडू उड़िडी एच गए सूर्योदय पर मामा मृत भांजे को देख कर रोने पीठने लगा, आसपास के लोग भी एकत्र होकर दूख प्रकट करने लगे आप इस व्यक्ति के कष्ट को अवश्य दूर करें। भगवान शिव ने माता पारवती के साथ अद्रिश्य रूप में समीब जाकर देखा, तो भोले नात माता पारवती से बोले। यह तो उसी व्यापारी का पुत्र है, जिसे मैंने सोलह वर्ष की आयू का वर्दान दिय इसकी आयू पूरी हो गई है। मा पारवती ने फिर भगवान शिव से निवेदन कर उस बालक को जीवन देने का आग्रह किया। माता पारवती के आग्रह पर भगवान शिव ने उस लड़ी डेचके को जीवित होने का वर्दान दिया, और कुछ ही पल में वह जीवित होकर उठ बैठा। राजकुमारी के साथ विदा कर दिया। इधर भूखे प्यासे रहकर व्यापारी और उसकी पत्नी बेटे की प्रतीक्षा कर रहे थे। उन्होंने प्रतिग्या कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की मृत्यू का समाचार मिला, तो दोनों अपने प्राण त्याग परन्तु जैसे ही उसने बेटे के जीवित वापस लोटने का समाचार सुना, तो वह बहुत प्रसन्न हुआ। वह अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा। पुत्र की लंबी आयू जानकार व्यापारी बहुत प्रसन्न हुआ। शिव भक्त होने तथा सोमवार का व्रत करने से व्यापारी की सभी मनो कामनाएं पूर्ण हुई। इसी प्रकार जो भक्त सोमवार का विधिवत व्रत करते हैं और व्रत कठा सुनते हैं, उनकी सभी इ शेयर कर दे, जिससे वह भी या कथा सुन ले वे, धन्यवाद.